द कश्मीर फाइल्स इस समय की बहुचर्चित फिल्म जो आधारित है कश्मीर के उस दौर पर जब आज़ाद कश्मीर की मांग जोरों पर थी। ये वो दौर था जब ना जाने कितने लोग अपने घर छोड़ दूसरे राज्यों में पलायन करने को मजबूर हुए थे और जो अड़े उन्होंने वो सब झेला जिसकी कोई सीमा नहीं थी। हत्या, लूट, बलात्कार, इस तरह की सभी घिनौनी हरकतें भी उस दौर की क्रूरता का हिस्सा रही। आमतौर पर इस मुद्दे पर बोलने से या बात करने से भी लोग कतराते हैं, मगर अब इस पर एक पूरी फिल्म बनी जिसका लाइमलाइट में आना तय था। हालांकि शुरुआत में फिल्म को कोई खास रिस्पॉन्स नहीं मिला। प्रमोशन के लिए बड़े-बड़े टॉक शो पीछे हट गए। डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री की इस फिल्म को रिलीज होने के लिए सिर्फ 600 स्क्रीन ही मिली थी, मगर लोगों में इसका क्रेज देखकर ये बढ़ाकर 2000 तक पहुंच गई। इसका ऐसा क्रेज कि व्हाट्सएप पर इस मूवी के लिंक शेयर किए जाने लगे। इसके अलावा भड़काऊ और विवादित बयान आने लगे। सेक्युलर तक समझ आता है, मगर सेक्युलर हिंदू जैसे शब्द ट्रेंड में आ गए। इन सबके बीच एक मैसेज और खूब शेयर हो रहा है जिसमें कहा जा रहा है कि अगर ये फिल्म अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंच गई तो इससे पूरी दुनिया को कश्मीरी पंडितों का सच पता चलेगा। भविष्य में भारत को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर कश्मीर मुद्दे में कूटनीतिक फायदा मिल सकता है। अगर मूवी देखनी है तो सिनेमा घर में जाकर देखें। व्हाट्सएप पर शेयर हो रहे लिंक फिल्म को नुकसान पहुंचाते हैं, साथ ही आपके फोन में आपकी कीमती और निजी जानकारी भी चुरा सकते हैं। आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए।
तरीन खबरों को जानने के लिए देखते रहिए news plus. News plus 24 into seven channel को सब्सक्राइब करें। अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाएं।